नमस्कार आप देख रहे हैं सत्यमीव न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मांसिया चारिव पुरिटिन की शुरुबात करेंगे खास ख़बरों के साथ लेकिन सबसे पहले एक नजर सुर्कियों पर संग्रिया में स्कूल बस और बाइक में हुई भिड़न भिड़न में बाइक सवार की मौत जोदपुर के आउँ में लक्षमनगर में फाइरिंग का प्रकरेंट मामला पुलिस ने तीसरे आरूपी को किया गिरफतार अलवर के बहरोड में आतंकियों की गोली बारी में स्यार पीएफ जवान संदीप यादव हुआ शहीद शहीद काराज के सम्मान के साथ किया गया अंतिम संसकार और जुन-जुनों के मंडावा में ऐसे चोराकेश मीना ने किया मामले का खुलासा पत्ली ने ही जहर देकर मारा सा फौजी रविंद्र उर्फ बाबू को और अब खबरे विस्तार से संगरिया गाउं बोला वाली के पास में एक निजी स्कूल की बस के साथ बाइक सवार की भिड़क्त हो गई फिर इतनी जोरदार थी कि बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई जर म्रतकी जेब में से एक आधार कार्ड मिला जिससे म्रतकी पहचान की जाक सकी ब्रतक के शव को संगरिया के सरकारी चुकित साले में रखवाया गया है बाब कजबे सहित आसपास के क्षेतर में शनिवार को इंदर देव महरबान हुए शनिवार को इंद दिन पर तेज गर्मी और उमस्रही शाम को करीब 6 बजे तेज आंधी का दौर प्रारम हुआ जो करीब 10 मिनिट तक चला इसके बाद बारिश का दौर शुरू हुआ बारिश से सड़कों पर पानी ही पानी हो गया आमजन को गर्मी सिराहत मिली बाब सहिद, खिदरत, खिरवा, जोड, हिंदाल, गोल, बावडी, बरसिंगा, बेडी सीड, नया गाउं, गार्डना, आदी गाउं में बारिश हुई जैबर्जले के सामभर कजबे के नगरपालिका सबागार में 16 व्यक्टियों को न्यू सफाई कर्मुचारी के लिए न्यूक पत्र दिये गया तव्या है कि कुछ समय पहले सफाई कर्मियों के लिए सरकार त्वारा भरतिया निकाली गई थी जिसके अंतरगत लोगों ने अ चाइनीज लोगों का माल्यार पंकर और मिठाएं खिलाकरों ने नियूक्ति पत्र दिये गए नियूक्ति पत्र पाकर सभी के चेहरे खिल उठे जालावार के उनहेल कस्वे के विश्व प्रसिद नागेश्वर जैन तीर्थ में शनिवार सुबह चातर मास हेतू आचारे कल्यान सागर सीरुश्वर महराज आचारे राश्तिलक सागर सीरुश्वर महराज और लगुबराता तेज प्रवचनी धर्मकीर्थ सागर महराज जहां कस्वेवासियों ने आचारे का स्वागत किया आचारे के मंगल प्रवेश में नागेश्वर तीर्स में बड़ी संख्या में देश के कोने कोने से श्रद्धालू पहुंचे और गण्मानी लोग भी उपस्तित रहे। परिक्षा परिणाम विध्याले परिवार की ओर सी सभी उत्तीन विध्यार्थियों को हार्दिग बधाई अत्यादुनिक्सो विधाय उपलप्त प्रवेश प्रारंब व्यवस्थापक नरेंद्र कुमार सैनी मोबाईल नंबर 9785-505936 बरतपुर के डीग में एक मात्र शिक्षा का सर्वोतम स्थान स्वामी राम सुरूप माध्यमिक विध्यामंदिर हरवर्ष दस्वी का सर्वश्रेष्ट परिक्षा परिणा अनुभवी और योग्य अध्यापको द्वारा अध्यापन विध्याले परिवार की ओर से सभी उत्तेन विध्यार्तियों को हार्दिक बधाई प्रधान अध्यापक मोतिलाज शर्मा मुबाइल नंबर 941471-5981 स्वामी राम सुरूप मादिमिक विध्यामंदिर प्रवेश प्रारंब नगर रोड बीग भरतपुर चुरूर अधनगर नगर पालिका सभागार में नव नियुक 54 सफाई सेवकों को देवस्थान मंत्री राजकुमार रिन्वा ने नियुक्ति प्रत्रप्रदान किये पालिका में गद दिनो लोटरी में 54 सफाई सेवकों की भरती की गए थी बरत हुए करमचारियों में पहली बार 11 विसी वर्क के लोग भी शामिल है 54 सफाई सेवकों में 22 महिलाएं हैं इन करमचारियों की नियुक्ति होनी के बाद पालिका में 181 सफाई सेवक कारे करेंगे इस मौके पर रिन्वा ने कहा कि सवचता अभियान के अंतरगर शहर की शांदार सफाई विवस्ता में पालिका अधिकारियों और कर्मचारियों का सराहनिय योगदान राया जिसकी बदॉलत शेहर के नगर पालिका ने पूरे प्रदेश में दूसरा स्थान अरजित किया है पालिका अधिक्ष लीटू कलपान कांथ ईयो नूर मोहबत खान से पालिका कर्मी और पार्षद गंड उपस्त रहे जोदपुर के शेरगण उपकरण की ग्राम पंचायत गड़ा में कारियरत पंचायत साहयक जो वर्तमान में राज की उचिमाधमिक विध्यालाई गड़ा में सेवारा थे उनके साथ उसी स्कूल के बदमाश प्रवती के चात्रों को पंचायत सायक द्वारा स्कूल में अनुश्यासन में रहने को कहने पर चात्रों द्वारा रंजिश रखते हुए स्कूल की छुट्टी के बाद पंचायत सायक रूगहरा मेगवाल के साथ लाठी उसी चान लिवा हमला की आपुलस ने मामला दर्श कर जान चुरू कर दी है वहीं घायल पंचायत सायक का राज्च के सामुदा एक सुचिकित साले शेरगड में उपचार चल रहा है रीवा के गोगेंगर बिजली विभाग मुख्यमंतरी बिजली बिल योजना के तहत लिट ग्राहियों को नगर पंचायत अजिक्ष पषपा सोनी पूर्व अधिक्ष राजेश गुपता की अधिक्षता में जैई गोविंगर सुमित कुमार ने बिजली बिल माफी के प्रमार पत्र वित्रित किये और राजेश कुमार गुपता की मौजूदगी में सरकारी योजनाओं को विधिपूर्ण जयी समित कुमार जवारा बताये गया और बिश्ली बिल माफी प्रमार पत्र मौजूदाओं भोगताओं को बाटे गए जवर में रोटरी क्लब द्वारा नव निर्वाचित कारिकारेणी का शबत ग्रहन समारों का एजन किया गया शबत ग्रहन समारों में क्लब के अदिश मौनीश महरा और उनके कारिकारेणी को शबत दिलाए गई सफसर पर नीरत सागरी मुख्यातिती रहे रोटरी क्लब के सेकेर्टरी मूलचन सैनी ने बताया कि रोटरी क्लब के द्वारा 550 सरकारी स्कूल में MOU हस्ताक्षर हुए जिसमें 32 स्कूलों में रोटरी क्लब रहेंड वाच स्टेशन और शौचाले बनाएंगे और इसके साथ ही पॉलिथिन पर बैन लगाएंगे और उसकी जगह जूट बैग दिया जाएगा अंगनवाडियों को गोज लिया जाएगा और व्रक्षा रोपन अभियान चलाया जाएगा इस शपत ग्रहन समहारों में संजे कौशिक हेमेंद्र शर्मा मुनीश महरा मूचन सैनी आदी कई गंडमाने लोग उपस्थित रहे आज हमारा जो इंस्टालेशन का प्रोग्राम है जिसमें अबरे किलब के नए मेंबर्स और मोडव डियाक्टर्स जो अपइंट हुए उनकी आज शपत ग्रहन सामवारों जो पूरे साल में काड़ी करम करेंगे उसके बारे में हम लोग बताएंगे हम लोग सोशल अक्टिविटीज करते हैं प्लस लोगों से आपस में फेलोशिप अगरा प्रोग्राम देता है और आज करीब 1 गंडे का हमारा प्रोग्राम है और वहारे चीफ केस्ट है बिसाप हमारे जाएंग दिस्ट्रिक जाज है और आज टाइम को चेयरमेन है जाएंग है वो आज हमारे इंस्टोडिशन ओफिसर है जो सबको शपत दिलाएंगे और हमारे इंस्टोडिशन सेर मेरी जेपूर का सपत ग्रहन समारो काप्ताडी करम आईजिट किया जा रहा है इसमें ने मेंबर्स भी आज जोड़े जा रहे है अभी कौन अध्यक्स होने है आपके अभी परजेंट टाइम में मेरे साथ में अध्यक्स मोनिश महरा जी और मैं मूलचन सेरी सेक्टर्टी अठार गुनिश देसी खाना, विदेसी खाना, चटपत खाना, जटपत खाना, घर का खाना, बजार का खाना ठाली का खाना, सड़क का खाना, छोटा खाना, बड़ा खाना, खाना पीना, ऐसा खाना, वैसा खाना, बस खाते ही जाना, खाना खा जाना, यमी खाना, तम्मी खाना जिहाँ सत्य में वलाए हैं अपने दर्शकों के लिए खास का रिक्रम, किचन करामाद दुरिया भर की स्वादिश्ट रेसिपीज को अब बनाईए चुटकियों में हमारे साथ देखिए किचन करामात और सीखिए हुनर रसोई का हर रोज देखिए एक नई विधी एक नई रेसिपी की सेर्फ किचन करामात में हेलो फ्रेंज अगर आपमें है टालेंट सिंगिंग का डांसिंग का यहो को या नोगा टालेंट तो उठाई अपना फोन कीजिये रिकॉर्ड और भेजिए हमें आपके स्क्रीन पर देए हुए इस नंबर पर या फिर आप हमें इमेल भी कर सकते हैं हमारी इमेल आईडी है MJF Senior Secondary School सभी उत्तीन विध्यार्थियों को प्रधाना ध्यापक लक्ष्वन प्रसाथ सैनी और समस्विध्याले परिवार की ओर से हार्दिक बधाई दि राजस्थान ग्लोबल स्कूल जर से मजबूत शिक्षा डीक का प्रथम वास्तविक अंग्रेजी माथ्यम स्कूल अत्या ध्यूनिक सोविधाओं के साथ डीक का प्रथम बास्तविक अंग्रेजी माथ्यम स्कूल अड्मिशन ओपन कक्षा नर्सरी से आठवी तक दिग राजस्थान ग्लोबल स्कूल बैंक अब बरुला के पीछे डीक हरतपूर मुबाइल नमबर डबल सेवन थ्रीफोर नाइन वन नाइन सिक्स नाइन सेवन नाइन सेवन नाइन सिक्स टू श्रीनगर के अनननाग जिले मी 13 जुलाई को सुबह आतंक्यू की गोली बारी में शहीद हुए अलबर जिले के हाजीपूर के समीब धानी गूर्जर वाली निवासी CRPF जवान संदीप यादव का देश शाम को राज के समान से अंतिम संसकार किया गया मौकी पर केंद्रे मंत्री राज्यवर्दन सिंग राठ और CRPF के डी अनल डोडिया और CRPF के कमांडेट भरत कमार वैशनाव सहीथ अनेक जन प्रजनिदी मौचूद रहे उनके पुत्र शहीद संदीप यादव के पुत्र आशीश ने मुखा गिन दी दो दिन से इस गाउं में चूलहे भी नहीं चले और आसपास के गाउं में शोक की लहर चा गई दो दिन पहले अननाग से शहीद संदीप यादव का पार्थिवदे सेना के हेलिकॉप्टर से जैपुर पहुचा और जैपुर से दो पहर दो बच कर पैतालेस मिनिट पर अलवर जिले के थाना गाजी सित्व डेरा में हवाई पट्टी पर हेलिकॉप्टर उत्रा वहां से स जो आज 96 बटालियन जमो कसमी CRPB में तेनाथ थे जो सहीद और वीरगति को प्राप्त हुए है इस समंध में हमारे को मुट्कियाले से यह सूचना मिली थी के सहीद को उचित समान है हूँ परिवार वालों को डार्डश बंदाने के लिए जो हमारे को तेनाथ किया गया है और अजमेर से समान इनको समान देने के लिए CRPB समस्त परिवार इनके परिवार के साथ में हैं और हमारे डियाईजी सीरी अनिल डॉंडियाल बांचूर में अभी यहां पर परजेंट में हैं जो आ रहे हैं और इस दोरान हम यहाँ से हेली पेट से इनके गर की और रवान होंगे जिसमें उनको से समान इनका सहीद को दासंसकार किया जरेगा नागौर के JLN राज के इस्पिताल का जिला कलेक्टर के निर्देश पर SDM परसाराम टाक निशनिवार को इस्पिताल का निरिक्शन किया की के सुपर्द कर नियमानुसार जुर्माना किया जाए SDM टाक ने अस्पिताल परिसर में बनी कैंटीन और सरतबूत संचालकों को भी निर्देश दिये वो अपने आस-पास कच्रा नहीं फैलाए और अपने प्रदिश्ठानों के आगे कच्रा पात्र लगवाएं जिससे अस्पिताल परिसर में स्वच्छता बनी रहे जुन-जुन समय प्रदेश के करीब 166 निकायों में सफाई करमचारियों की भरती हो गई है 27 और 28 जून को प्रदेश की 183 निकायों में करमचारियों की भरती के लिए लोट्री निकाल दी गई थी लेकिन परिणाम घोशित नहीं किया गया था कल शाम को हाई कोट के निर्णे के बाद नाके बर 166 निकायों में परिणाम घोशित कर दिया गया बलकि आज की छुटी होने के बाद जुद नियुक्ती पत्र भी दे दिये गा इसी क्रम में जुद्जुन नगर परिशद में भी 153 चैनित अभ्यारतियों को जिला कलेक्टर दिनेश कुमार यादव सभापती सुदेश एहलावत ने नियुक्ती पत्र दिये इसके बाद नगर परिशद की सवाई करमचारियों की संक्या तीन गुना बढ़ गई है पहले जहां करीब 50 सवाई करमचारी थे वहीं अभी आँकड़ा 200 बार कर गया है साथी 26 साल बाद सवाई करमचारियों की भरती होने से खुशी है खास कर वाल्मी के समाज में इससे खुश है पंपटराइज लोटरी के माध्यम से ये भरती हुई है और सब लोग इसमें संतुष्ट हैं किसी प्रकार का वोनी है नगर परिशद को निश्यत रूप से सफाई के लिए अतरिक्त करमचारी भी मिल गए हैं और राजे सरकार की भरती की इस प्रकरिया जो पूरे प्रदेश में चली है उसके कारण से लाखों लोगों को रोजगार भी प्राप्त हुआ है सरीता सेकेंडरी स्कूर समस उत्तीन विध्यार्थियों को विध्याले परिवार की ओर से हारदिक बधाई भरतपुर के डीग में एक मात्र शिक्षा का सर्वोतम स्थान आनन भारती विध्यापीट हरवर्ष दसवी, आतवी और पांचवी बोड का सर्वश्रेष्ट परिक्षा परिणाफ विध्याले परिवार की ओर से सभी विध्यार्थियों को हारदिक बधाई हिंदी इंग्लिश मीडियम कक्षा प्ले ग्रूप से दसवी तक अड्मिशन ओपन आनन भारती विध्यापीट भूडागेट दीग भरतपुर मुबाईल नंबर 9460109393 9414210993 भरतपुर के डीग में एक माच शिक्षा का सर्वोतम स्थान मासरस्वती आगर्ष विध्यामंदिर हर वर्ष दसवी, आठवी और पाचवी बोड का सर्वश्रेष्ट परिक्षा परेणा संपूर्ण शिक्ष्या, संपूर्ण संतुष्टी, अनुभवी और योग्य अध्यापकों द्वारा अध्यापन विध्याले परिवार की ओर से सबी उत्तीन विध्यार्थियों को हर दिग बधाई प्रधान अध्यापक, HC, सैनी, व्यास्थापक, महेश्चत प्रवेश प्रारम, LKG से 10 वी तक के लिए, संपर्ख सूथ, 9166-86274, 9462-376051 मासरस्वती आदर्श विध्या मंदिर, भूटा गेट, दीग, भरतपुर, राजस्थान बरतपुर के डीग का एक मात्र सर्वोत्तम शिक्षा का केंद्र, पुषपांजली सीनियर सेकेंडरी स्कूल दसमी का सर्वश्रेष्ट परिक्षा परेणा, विध्याले परिवार की ओर से सभी उत्तीन विध्यार्थियों को हार्दिक बधाई प्रवेश प्रारम, एलकेजी से बार्वी के लिए, एलकेजी से पाशवी तक अंग्रेजी माध्यम में वाहन सुविधा उपलप्त, डिरेक्टर, मुकेश सिंग राशपूत, मुबाइल नंबर, 9413-594363 पुषपांजली सीनियर सेकेंडरी स्कूल, आरे समाजगली, सौगर मोहला, डीक भरदपुर सीम राजे शनिवार को राज के सेट आनंदी लाल पोदार भुख वधिर वध्याले प्रांगण में सवितार अंजीत सिंग भंडारी डॉल्स म्यूजियम के लोकारपन समारों को संबोधित कर रही थी उन्होंने प्रदेश के भामाशाओं और सामजग कारिकरताओं से विभिन विधाओं से जुड़े लोगों का आवान किया कि वे इसके लिए एक साथ जुटें उन्होंने कहा कि मुखबदीर दिव्यांग बच्चों के लिए उच्च शिक्षा और प्रशिक्षन के लिए ऐसे संस्था की स्थापना एक बड़ा सपना है जिसे समाज के सक्षम लोग प्रभुद्ध जन और राज्यसरकार आपसी समन और योगदान से पूरा करते हैं मुख्यमंत्री ने बुगबदीर विध्याले और डॉल्स म्यूजियम के संचालन में अकरीनी भूमिगा निभा रहे ट्रस्ट को म्यूजियम और विध्याले के लिए हॉस्टल से अन्य सुविधाय उपलब कराने के लिए धन्यवाद दिय मारवार जंक्शन निकट चेला वास ग्राम में मेरा बूत मेरा गौर्फ कारिकरम के तहत पूरु जिला प्रमुक खुश्वीर सिंग जोजावर ने उपसित लोगों के बीच बैट कर आम आदमी की तरह जन समवाद कर बाजबा सरकार की विफलताओं को कोसा और कॉंग्रेस मौजूद रहे गाम का है जानकारी के मताबिक गोविनपुरा के रहने वाले फौजी रविंद्र उफ बाबू की 13 मार्च को संदिक धालातों में मौत हो गई थी इस मामले में मिर्तक की पतनी रितू ने परिजुनों को बताया कि वह और उसका पती रविंद्र दोनों कमरे में थी और बात गासे से अपनी बहु के खिलाफ हत्या का मामला दर्श करवा दिया जिसमें उसने आरोब लगाया कि उसके बहु खीचणों की धानी तन नवलडी निवासी रितू का किसी यूवक के साथ प्रेम प्रसंद चल रहा है जिसके कारण उसने उसके बेटे रविंद्र उर्फ बा कामले का शनिवार को ऐसे चो राकेश मीना ने खुरासा किया जिसमें उन्होंने ना केवल रितू बगी उसके प्रेमी भैडा की धानी निवासी आदेश भैडा को हत्या के आरूप में गिरफतार कर लिया है ऐसे चो मीना ने बताया कि रितू अपने पती रविंद्र से तल पोलस ने दोनों आरूपियों को कोड में पेश किया जहां से उन्हें जेल फेज दिया गया जो श्री बहुंगरलाल जी ने करी थी बहुंगरलाल जी का सिकर होने के बाद यह तक्तिस मेरे पास आई मैंने सुर्वाती तक्तिस में जो परिवाज्य के ब्यान लेगवत की इसका मर्तक का जो पोस्कमाटम था वो सिकर जान से मेडिकल वोर्ड से इसकी मेडिकल रिपोर्ट प्राप की गई मर्तक की जो माने जो नैन ता रहा थी उसमें अपनी रितु के विरुज जो है 302 मुक्तमतर परद आरुपिया रितु को रितु से पूस्ताज की गई तो रितु ने वदाया कि मैं और मेरे बती रूम के अंदर दें तो मेरे साम ने फासी पर्ट कीया मैं इसको फासी से काट के नीचे फर्स पर इसको लटाया जाग इसको बैड़ भी एड़ए यह व्या गेहंता से पूस्तास की गई तो रिट्टु ने खबूला कि मैंने दोके से मेरे प्रेवी आदेश पीड़ा जो भीड़ो की ढानी जुनिनुकर रहने होना था उसके साथ मेरे 6 साल से संबन थे शादी से पहले से मेरे 6 साल से संबन थे दोनों की कोल लीटेल निकलाई गई कोल लीटेल से भी इस बात की पुस्टी हो दिए कि दोनों लगता कांट से काफी समय से जो है और दोनों से गेहंता से पूस्तास की गई तो दोनों ने कबूला कि मेरे पती जो हम दोनों के बीश में पातल हु संगता पस्पार कर डीआ को ऊक्ष्म imam के तरह करना के रहा है dimension तोनको इन्यालाम को जेसी करवाएगे अधा है भी घूर में गैं वह फाइरिंग प्रकारिंग में पुलिस ने तीसरे आरूपी को किरफतार कर लिया है और छेवान जब्त किये हैं कजबे के लक्षमन नगर में एक हफता पहले बदमाशों के दो गुटों में हुए जगड़ी के बाद फाइरिंग में लोहावट निवासी, सुरेश, खिलेरी की मौत और चार अन्य खायल ह इस प्रकरणं को लेकर भुजासर पुलिस थानि में सत्रा लोहों के खिलाफ मुकदमा डर्ज हुआ। जिसको लेकर पुलिस ने dor रांege कुमार, पुत्र, किषुना, रम विशनोई निवासी, dai gana, राम निवास, और राम चंद्र सोहुणा बी निवासी, जैसला को पुलिस पुलिस ने गिरिफतार कर लिया है जिसकी रिमांड अवदी पूरी होने पर ओसिया ने आयले में पेश किया जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया इन आरोपियों में से तीसरे आरोपी शामलाद पुत्र जेता राम विश्णोई निवासी कृष्ण नगर को पुलिस ने में अट्रापना विश्णोई नगर को शायरे में से खितल लिमांड और में अच्ड़गों में से में जुछआ होने दिमाना अट्राप में पुलिस व्रेबना पराम प्लड़क्त कृष्ण ने, इसलिभता थ spo прог